नमस्कार मित्रों, मुझे कई सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए थे कि हमारे लिए एक अच्छा वर्कआउट प्लान बता दीजिए। स्टूडेंट्स को क्लास, कॉलेज, खुद की पढ़ाई और भी कई सारे असाइनमेंट्स, इन सब में समय नहीं मिल पाता है, तो इस समय में व्यायाम कैसे करें ये भी एक प्रॉब्लम होता है। उसी के साथ साथ बहुत ज़्यादा व्यायाम कर ले तो दिन में नींद आना, थकान होना, इसका भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो वर्कआउट का रूटीन बना पाना मुश्किल हो जाता है। तो आज मैं आपको बहुत ही ऐसा आसान वर्कआउट प्लान बताऊंगा जिसे आप बहुत ही आसानी से अपने रूटीन में ऐड कर पाओगे और केवल स्टूडेंट्स ही नहीं, हर कोई इससे फ़ायदा ज़रूर उठा पाएगा। इसे पूरा करने के लिए आपको हर रोज़ केवल आधे से पौना घंटा ही लगने वाला है। वर्कआउट की शुरुआत में आपको हर रोज़ तीन से पाँच मिनट तक फुल बॉडी मूवमेंट्स इस प्रकार से करनी है। यहाँ पर मैंने वीडियो का स्पीड बढ़ाया है, आपको इतनी जल्दी जल्दी नहीं करना है। अच्छा वार्म अप करने से आपका जॉइंट पेन, इंजरीज के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने से आपकी बॉडी वर्कआउट के लिए प्रिपेयर भी हो जाती है। साथ ही साथ अच्छा वार्म अप आपके वर्कआउट का परफॉर्मेंस बढ़ाने में भी मदद करता है। वार्म अप में आपको आपके बॉडी के हर जॉइंट को 10 से 20 बार मूव करना है। ये वर्कआउट प्लान बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, इसलिए हम एक ही दिन अपर बॉडी का वर्कआउट करेंगे। तो सोमवार और गुरुवार के दिन हम अपर बॉडी का वर्कआउट करेंगे। अपर बॉडी के वर्कआउट की शुरुआत हम साधारण दंड से करेंगे। अगर आपको साधारण दंड बहुत ही ज़्यादा आसान जाते हैं तो आप राममूर्ति दंड या फिर हैंडस्टैंड पुशअप्स भी ऐड कर सकते हैं, या फिर इसके बजाय आप पीठ पर बैग लेकर नॉर्मल पुशअप्स भी कर सकते हैं वेट बढ़ाकर। साधारण दंड के साथ चेस्ट, शोल्डर और ट्राइसेप्स के लिए दूसरा एक वेरिएशन भी आपको रखना है, जैसे कि हनुमंत दंड, रुचिक दंड, इनमें से कोई भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने हनुमंत दंड को लिया है। इन सभी एक्सरसाइजेस को आपको दो से चार सेट में करना है और जितने जाए उतने रिपीटेशंस लगाने हैं। चेस्ट, शोल्डर और ट्राइसेप्स के लिए हमने दो एक्सरसाइजेस ली, इसी तरह हम बैक के लिए दो एक्सरसाइजेस लेंगे। इसमें इन्वर्टेड रोज और पुलअप्स, ये दो एक्सरसाइजेस आप ले सकते हैं। अगर आपको पुलअप्स लगाना नहीं आता है तो आप इन्वर्टेड रोज के ही अधिक सेट लगा सकते हैं, या फिर one arm row, bent over row, इनमें से कोई एक एक्सरसाइज कर सकते हो। इसके लिए आप अवेलेबल कोई भी चीज़ का उपयोग कर सकते हो। अपर बॉडी में लास्ट में आप बाइसेप के लिए इस प्रकार से कोई भी वजन लेकर सीधे curls, hammer curl, preacher curl, ये सब एक्सरसाइज कर सकते हो। इसके बाद मंगलवार और शुक्रवार को हम लोअर बॉडी का वर्कआउट करेंगे। लोअर बॉडी के वर्कआउट की शुरुआत आप पहलवानी बैठक, साधारण बैठक या फिर वजन लेकर बैठक, इन सभी से कर सकते हो। इन सब के भी आपको दो से चार सेट ही करने हैं और रिपीटेशंस जितने ज़्यादा कर सकते हो उतने ज़्यादा करने हैं। इसके बाद लोअर बॉडी में दूसरी एक्सरसाइज हम चूज़ करेंगे, हनुमंत बैठक। लोअर बॉडी के लिए हम ये दो ही एक्सरसाइज रखने वाले हैं, क्योंकि लोअर बॉडी से ज़्यादा फटीग आता है, ज़्यादा थकान होती है, ज़्यादा नींद भी आती है।
तो केवल इन दो एक्सरसाइजेस के भी आपने चार चार सेट कर लिए, तब भी आपका बहुत ही अच्छा वर्कआउट हो जाएगा। इसके बाद बुधवार और शनिवार को हम कार्डियो, मेडिटेशन इनकी तरफ ध्यान देंगे। कार्डियो के लिए आप रनिंग, वॉकिंग, स्किपिंग, साइकिलिंग इनमें से कोई भी एक्सरसाइज चूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ स्ट्रेचिंग के लिए भी आपको सूर्य नमस्कार के कुछ सेट करने चाहिए। सूर्य नमस्कार करते हुए आपको सांसों पर नियंत्रण रखना है, जिससे कि आपका प्राणायाम भी हो और मेडिटेशन भी हो। आप जिस भी प्रकार का कार्डियो करने वाले हो उसे आपको कम से कम 30 मिनट तक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे तक। चाहे आप उसके लिए केवल वॉकिंग क्यों ना करें या फिर रनिंग करें या फिर जॉगिंग करें या फिर साइकिलिंग करें, जो आपको अच्छा लगे वो करिए। कार्डियो और सूर्य नमस्कार हो जाने के बाद आपको शांत बैठना है या फिर लेट जाना है। इस अवस्था में आप कुछ प्राणायाम कर सकते हो या फिर केवल अपने बॉडी को रिलैक्स करने की कोशिश करनी है। इसके लिए आपको अपनी सांसों पर नियंत्रण रखना है, धीरे धीरे गहरी सांस लेनी है और जितने धीरे हो सके उतना धीरे आपको छोड़ते जाना है। तो सोमवार और गुरुवार के दिन आप अपर बॉडी का वर्कआउट करेंगे, मंगलवार और शुक्रवार के दिन लोअर बॉडी का वर्कआउट और बुधवार और शनिवार को आप कार्डियो, स्ट्रेचिंग, मेडिटेशन इनके ऊपर ध्यान देंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान वर्कआउट प्लान है, इसे हर कोई कर सकता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।